हाय फ्रेंड्स, आप सभी को मेरा नमस्कार। आप सभी का retail smart investor YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, हम लोग आज L&T technology services में भारी तेजी होता हुआ देखें। दिन के एक समय में तो ये 6% से ज़्यादा ऊपर चढ़ करके ट्रेड कर रहा था और तकरीबन 5742 का इसने आज फ्रेश लाइफ हाई लगाया, यानी कि न्यू लाइफ हाई लगाया। और ये स्टॉक दोस्तों लगातार higher high, new life high बनाते जा रहा है और हम लोग लगातार इस स्टॉक पर बुलिश रहे हैं। जैसा कि दोस्तों हम लोग बीच बीच में 5 दिन पहले भी एक वीडियो बनाए थे, उसमें हम लोगों ने चर्चा की थी कि 5000 का लेवल छू पाएगा या नहीं, बड़े तूफान की तैयारी। और उस समय दोस्तों ये 4800 के आसपास ये ट्रेड कर रहा था और हम लोगों ने अनुमान लगाया था कि ये जल्द ही 5000 के लेवल को तोड़ करके ऊपर निकल जाएगा। और हम लोग आज देख रहे हैं कि 5000 के लेवल से काफ़ी ऊपर चला गया। और इसी वीडियो में दोस्तों हम लोगों ने ये भी संभावना जताई थी कि जब भी ये स्टॉक 5400 के लेवल से ऊपर जा करके बंद हो जाएगा तो हम लोग इस स्टॉक में भारी तेजी होता हुआ देखेंगे। तो दोनों की दोनों बातें तो दोस्तों अब हो चुकी है। अब आगे क्या हो सकता है, तो आगे क्या हो सकता है और क्यों हो सकता है, उसको समझने के लिए दोस्तों सबसे पहले हम लोग L&T technology services कैसा रिटर्न दिया है अपने निवेशकों को लास्ट 5 इयर्स में, वो हम लोग एक बार देख लेते हैं। तो लास्ट 5 इयर्स में ये तकरीबन 600%, यानी कि लास्ट 5 इयर्स में ये अपने निवेशकों का पैसा 7 गुना करके लौटा चुका है। तो इसके फंडामेंटल्स दोस्तों बहुत ही अच्छे होंगे, जिसकी वजह से इसने काफ़ी कम समय में 7 गुना का रिटर्न दे डाला है और अभी भी इसमें तेजी बनी हुई है। तो हम लोग ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्यों LTTS भागता है, दौड़ता है, लगातार हायर हाई क्यों बनाता है, इसको हम लोग समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के जरिए। तो दोस्तों हम लोग इस वीडियो को आगे बढ़ाएं और चर्चा को आगे बढ़ाएं तो उसके पहले मैं आप व्यूअर्स से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो फटाफट मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मैं इस प्रकार के इंफॉर्मेटिव और एनालिटिकल वीडियो लगातार लेकर के एक लेमैन की भाषा में आप व्यूअर्स के साथ retail smart investor YouTube channel के माध्यम से शेयर करता रहता हूं। तो दोस्तों अब आपने सब्सक्राइब कर ही लिया है तो हम लोग आगे बढ़ते हैं और इसके फंडामेंटल को फटाफट चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम लोग दोस्तों क्या देख रहे हैं कि LTTS के जो रेवेन्यू है वो लगातार देखिए हायर हाई बनाते हुए चल रहे हैं और FY21 में इनके रेवेन्यू में हल्का सा डिग्रोथ देखने को मिला था, क्योंकि कोविड के चलते काफी सेक्टर में डिग्रोथ देखने को मिला था और जिस सेक्टर को ये कैटर करती है ट्रांसपोर्ट, मेडिकल डिवाइस और भी इंजीनियरिंग, इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग, वो सारे के सारे मंदी में चले गए थे, जिसके चलते इनका FY21 में डिग्रोथ देखने को मिला था। लेकिन ओवरऑल ट्रेंड बोले दोस्तों तो ये काफी अच्छे ढंग से अपने रेवेन्यू को बढ़ाने में सफल देखने को मिल रही है। वहीं अगर हम लोग बात करें दोस्तों कि सेम पीरियड में नेट प्रॉफिट का क्या हाल रहा है, तो ये देखिए नेट प्रॉफिट भी इनके 310 करोड़ से बढ़ करके ये 663 करोड़ हो गए। तो इनके नेट प्रॉफिट में भी 2 टाइम्स का जंप देखने को मिला है लास्ट 5 इयर्स में। तो रिवेन्यू भी बढ़े, नेट प्रॉफिट भी बढ़े। और हम लोगों को क्या चेक करना चाहिए दोस्तों कि इनके सेल्स ग्रोथ कैसे देखने को मिले, तो ये देखिए इनके जो सेल्स ग्रोथ है FY21 में सिर्फ डिग्रोथ में गए थे, जैसा कि अभी हम लोगों ने देखा था। बाकी साल इन्होंने हमेशा सेल्स ग्रोथ दिखाया है और इसके जो सेल्स ग्रोथ है वो लगातार अप ट्रेंड में चल रहे हैं। तो ये दोस्तों लॉन्ग टर्म का सिनारियो है। अगर हम लोग इसके मार्जिन की बात करें कि कितने मार्जिन पर ये काम करती है, तो ये देखिए लगातार इनके मार्जिन तकरीबन 12% के रेट से बढ़ रहे हैं ऑन एन एवरेज। तो काफी अच्छा मार्जिन है, डबल डिजिट का मार्जिन है। अब हम लोग बात करते हैं इनके डेट पेइंग कैपेसिटी की, कि कंपनी के ऊपर अगर कोई कर्ज है तो ये चुका पाने में कितनी सक्षम है। तो ICR ratio के हिसाब से ये लेटेस्ट जो है 22 टाइम्स देखने को मिल रहा है, जो कि बेहद ही अच्छा है। तो यहाँ पर भी किसी प्रकार की कोई दिक्कत देखने को नहीं मिल रही है। वहीं अगर बात करें दोस्तों कि कंपनी अच्छा की है तो इसके रिजर्व बढ़े कि नहीं, तो यहाँ पर देखिए इनके जो रिजर्व हैं लगातार एक्सपोनेंशियल ग्रोथ से हम लोग बढ़ता हुआ देख रहे हैं। तो कंपनी के पास रिजर्व भी बढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर भी किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। EPS growth को अगर देखा जाए तो EPS growth भी लगातार हम लोगों को देखने को मिल रहा है। हालांकि FY21 में थोड़ा सा इनका EPS गिरा था, लेकिन ओवरऑल ट्रेंड इनका अप ट्रेंड है, तो यहाँ पर भी किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। अब बात करते हैं दोस्तों इनके लेटेस्ट क्वार्टर रिजल्ट के कि वो कैसे आए। तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं दोस्तों कि इनके क्वार्टर ऑन क्वार्टर जो नतीजे हैं वहाँ पर रेवेन्यू में ग्रोथ देखने को मिल रहा है और नेट प्रॉफिट में भी अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिल रहा है। वहीं अगर ईयर ऑन ईयर इनके नेट प्रॉफिट की बात की जाए तो वहां पर भी हम लोगों को अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिल रहा है और रेवेन्यू में भी काफी अच्छा जंप देखने को मिल रहा है। तो हम लोग ये बोल सकते हैं दोस्तों कि इनके जो रेवेन्यू और प्रॉफिट हैं वो बहुत ही अच्छे ढंग से बढ़ रहे हैं। यहाँ पर भी हम लोग चार्ट में यही देख रहे हैं दोस्तों कि ग्रीन वाली जो कैंडल है वो Q2 के रेवेन्यू है और इधर में एक्सपेंडिचर भी इनका देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट देखिए, यहाँ पर प्रॉफिट भी Q1 के रिस्पेक्ट में Q2 में बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। और इनके जो ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर जो ग्रोथ देखने को मिले हैं, ये देखिए रेवेन्यू में 22.37% का जंप देखने को मिल रहा है, जबकि प्रॉफिट में 38.97 का देखने को मिल रहा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पर। और क्वार्टरली बेसिस में इनके जो सिक्वेंशियल ग्रोथ रहे हैं रेवेन्यू में वो तकरीबन 6% और प्रॉफिट में तकरीबन 11%। तो हम लोग देख रहे हैं दोस्तों कि इनके रेवेन्यू और प्रॉफिट शॉर्ट टर्म में भी काफी अच्छे ढंग से बढ़ रहे हैं। और अगर हम लोग हाफ ईयर एंडेड रिजल्ट की बात करें तो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों कि इनके जो हाफ ईयर एंडेड रिजल्ट के हिसाब से इनके रेवेन्यू में हम लोगों को जंप देखने को मिल रहा है और नेट प्रॉफिट में भी हम लोगों को जंप देखने को मिल रहा है। तो ये काफी अच्छी बात है। वहीं अगर हम लोग दोस्तों मार्जिन की बात करें तो मार्जिन भी 10.61 से बढ़ करके 14% होता हुआ देखने को मिल रहा है। तो हर फ्रंट पर ये कंपनी बहुत ही अच्छा कर रही है और अब तो हाफ ईयरली बेसिस पर भी हम लोग देख रहे हैं कि बहुत अच्छा ये कंपनी कर चुकी है। अब हम लोग बात करते हैं दोस्तों लॉन्ग टर्म ग्रोथ की कि लॉन्ग टर्म में ये कंपनी कैसा ग्रो कर पाई है। तो हम लोग देख रहे हैं कि लास्ट 5 इयर्स में इनके रेवेन्यू 12% CAGR के रेट से बढ़ते हुए देखने को मिले हैं। वहीं पर इनके जो प्रॉफिट है 9% CAGR के रेट से हम लोग बढ़ता हुआ देखे हैं। लेकिन वहीं 3 साल की बात करें तो रेवेन्यू ग्रोथ 12% से बढ़ करके 13% होता हुआ देखने को मिला है और नेट प्रॉफिट में हम लोगों को जो म्यूटेड ग्रोथ देखने को मिला या बोलिए कि सेम ग्रोथ है, 9% पहले भी था, 9% अभी भी है। तो लॉन्ग टर्म में भी कंपनी बैड फेज में काफी अच्छा की है और अभी लग रहा है कि ये हाई ग्रोथ फेज में जा चुकी है, चूंकि इसके रेवेन्यू लगातार बढ़ रहे हैं। हम लोग अगर शॉर्ट टर्म रेवेन्यू ग्रोथ की बात करें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर इनके रेवेन्यू ग्रोथ 6% और profit growth 11%, year on year basis पर तकरीबन रेवेन्यू ग्रोथ 22% और प्रॉफिट ग्रोथ 39%।
हाफ ईयर बेसिस पर 20% रेवेन्यू ग्रोथ रहा है और प्रॉफिट ग्रोथ 57% से ज़्यादा देखने को मिल रहा है। तो हम लोग उम्मीद करेंगे दोस्तों कि जब इसके दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट आएंगे तो हम लोग 9 मंथ पीरियड में इनके जो प्रॉफिट ग्रोथ रहेंगे वो ओवरऑल हम लोग 70% के आसपास होता हुआ देख सकते हैं। और साल के अंत में जब ये अपने एनुअल रिजल्ट लेकर के आएगी तो हम लोग ये जरूर उम्मीद कर सकते हैं कि इसके जो प्रॉफिट रहेंगे वो 100% के रेट से बढ़ते हुए हम लोग देख पाएंगे। तो कंपनी बहुत हाई ग्रोथ फेज में जा चुकी है और इसके जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी कंसिस्टेंट है और लगातार ये इम्प्रूव कर रही है। अब थोड़ा हम लोग इसके एक्सपेंसेस के ब्रेकअप को भी देख लेते हैं कि इनका एक्सपेंडिचर कहाँ होता है। तो यहाँ पर इनका इन्वेंट्री एंड डेटा कॉस्ट जो है उसमें 70% का एक्सपेंडिचर है, तो ये मेजर कंपोनेंट है। और चूंकि ये जिस सेक्टर में काम करती है दोस्तों, तो इस कंपोनेंट में इनका एक्सपेंडिचर होना लाजमी है और ये ऑलरेडी 70% है। तो ऐसा नहीं लग रहा है कि इनके जो एक्सपेंसेस हैं इन्वेंट्री एंड डेटा कॉस्ट में आने वाले समय में बहुत ज़्यादा बढ़ सकते हैं, ऐसा कुछ देखने को नहीं मिल रहा है। तो हम लोग उम्मीद करेंगे कि इसके जो प्रॉफिट है वो लगातार बढ़ते रहेंगे। अब हम लोग शेयर होल्डिंग पैटर्न को भी देख लेते हैं कि इनके शेयर होल्डिंग पैटर्न बड़े निवेशकों के अनुसार किस प्रकार का है। तो प्रमोटर्स की होल्डिंग 2020 और 21 में ऑलमोस्ट सेम देखने को मिल रही है। वहीं एफआईज ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है साल दर साल, डीआईज ने भी अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, पब्लिक की होल्डिंग भी इसमें हम लोग बढ़ता हुआ देख रहे हैं 2020 और 2021 के बीच में। अब अगर हम लोग बात करें दोस्तों कि क्वार्टरली शेयर होल्डिंग में क्या बदलाव आया है, तो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों कि जो एफआईज हैं उन्होंने क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, वहीं डीआईज ने अपनी होल्डिंग 8% कम की है और पब्लिक की होल्डिंग 0.39% से हम लोग बढ़ता हुआ देख रहे हैं। तो हम लोग बोल सकते हैं दोस्तों कि एफआई इस स्टॉक को लेकर के काफी बुलिश हैं, क्योंकि इस कंपनी के फंडामेंटल्स बहुत ही अच्छे हैं। तो हम लोग उम्मीद करेंगे दोस्तों कि ये स्टॉक जो तेजी दिखा रहा है वो आने वाले समय में भी तेजी दिखाएगा। और अगर हम लोग इसके चार्ट को स्टडी करने की कोशिश करें और ये समझने की कोशिश करें कि आने वाले दिनों में LTTS के शेयर भाव किस प्रकार से बदल सकते हैं, तो उसके लिए दोस्तों हम लोग इसके चार्ट में कुछ सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस लगा रखे हैं। उसके आधार पर हम लोग बात करें दोस्तों, तो जैसा कि हम लोगों ने 5 दिन पहले जो वीडियो अपलोड किया था उस समय चर्चा की थी कि ये 5400 के लेवल से ऊपर जाकर के क्लोजिंग देगा तो इस स्टॉक में हम लोग भारी तेजी होता हुआ देख पाएंगे। तो जैसा कि दोस्तों हम लोग आज देख रहे हैं ये 5675 पर जाकर क्लोजिंग दे चुका है। तो इमीडिएट कौन सा टारगेट हो सकता है जहां की ये रेसिस्टेंस का सामना करेगा? तो दोस्तों आप इस लेवल को नोट डाउन कर लें, 6038 या बोलिए दोस्तों 6100। तो इमीडिएट जो टारगेट मुझे देखने को मिल रहा है LTTS में वो 6100 का देखने को मिल रहा है। और जब भी ये शेयर इस तेजी से बढ़ेगा तो इसका जो नेक्स्ट टारगेट देखने को मिल सकता है दोस्तों वो 6610 है। तो इसे भी आप नोट डाउन कर लें, 6600। तो दो लेवल को दोस्तों याद रखिएगा, एक तो 6100 और दूसरा 6600। ये दोनों के दोनों ही टारगेट हम लोग LTTS में आने वाले महीनों में मीट करते हुए अवश्य देख सकते हैं, ऐसा इसके फंडामेंटल और टेक्निकल सजेस्ट कर रहे हैं। हो सकता है दोस्तों कि जो मेरे व्यू हैं वो आपसे डिफर हो, तो अगर ऐसा है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर कमेंट करें कि आपके व्यू डिफर क्यों हैं। और अगर आपको लगता है कि LTTS के जो टारगेट हमने यहाँ पर एस्टिमेट लगाए हैं वो आसानी से मीट हो सकते हैं, तो भी आप मेरे कमेंट बॉक्स में जाकर के जरूर कमेंट करोगे। और आपके पास भी LTTS के शेयर हैं तो भी आप मेरे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें कि आपने किस प्राइस पर इसे खरीदा है। तो फिर दोस्तों हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद।